कहीं किसी एक अवसर के साथ जब संभावना खत्म होती है तो नई गुंजाइशें सामने होती है, परंतु जब कोई संभावना खत्म हो रही होती है और नई गुंजाइशें जब तक नजर नहीं आती, तब तक के समय की व्यग्रता, तब तक के समय के डर व्यक्ति को पूरे तरीके से विचलित कर बैठते हैं। उस समय तक व्यक्ति कुछ नया सोचने की ओर जाता ही नहीं है। जहां है वहीं संभल कर चलने का लगातार प्रयास करता चला जाता है। परंतु जब भी व्यक्ति इस घेरे को तोड़कर आगे सोचता है तो उसे एक अनंत आकाश नजर आता है। जीवन इसी तरह की जीवटता और संभावना से भरा हुआ है, जो लगातार सामने चलते हुई स्थितियां हैं। इसी के साथ जो दूसरी प्रवृत्ति सामने निकल कर आती है, व्यक्ति कई बार वर्ष दर वर्ष खुद के लिए टारगेट बनाता है, यहाँ तक ये करना है, वहाँ तक ये करना है, इस तरह से चलने वाले होंगे, प्लानिंग है, एग्जीक्यूशन है, परंतु डेली रूटीन के साथ में क्या उसका ऑब्जर्वेशन और एनालिसिस है, वहाँ कई बार शून्य सामने खड़े होते हैं। वर्ष 2022 इसी तरह से विदा ले रहा है। 2023 अपनी अलग धुन और खटखटाहट के साथ में है। हम यहाँ कुंभ राशि के जातकों के लिए वर्ष 2023 के वार्षिक राशिफल की चर्चा लेकर उपस्थित हुए हैं। ग्रह गोचरी व्यवस्थाओं में एक प्रमुख परिवर्तन शनिदेव के साथ जुड़ा हुआ है। कुंभ राशि स्थान में ही, स्वयं के मूल त्रिकोण में ही महान्यायाधिपति प्रवेश कर जाएंगे। देवगुरु बृहस्पति 22 अप्रैल 2023 को मेष राशि स्थान में प्रवेश करने वाले होंगे। गुरु एवं राहु का चांडाल दोष भी वहां पर बना रहेगा। इसी एक क्रम के साथ में स्पष्टता यह भी निकल कर आती है कि जो यहाँ आगे का एक समय चक्र चल रहा है, उसके साथ में जब साढ़े साती अपने मध्य प्रवास क्रम की ओर होगी, प्रथम प्रवास क्रम के साथ में उलझने देखी, परंतु अब धीरे धीरे स्पष्टता आने लगी है कि संघर्ष कहाँ जा रहे हैं, कैसे प्रतिध्वनित हो रहे हैं, हमको कहाँ कैसे रिएक्ट करना है, किस कामकाज में समय लगाना है, वो सारी स्पष्टता सामने। कार्यों में विलंब है उसको स्वीकार कर चुके हैं और इसी के साथ में जीवन को लगातार देखते भी चले जा रहे हैं। ये सारे ही क्रम जब व्यक्ति विशेष के साथ में होते हैं, वो ऐसी स्पष्टता खुद को दे पाता है तो आगे आने वाली स्थितियों को बहुत अच्छे से समझ भी पाता है। यहाँ वर्ष 2023 में अक्टूबर 2023 तक जो राहु एवं केतु की स्थितियां हैं वो मेष तुला में, उसके बाद दोनों ही ग्रही व्यवस्थाएं परिवर्तन की ओर वक्रगत आधार पर चलती हुई होंगी।
हम चर्चा की शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ में कि व्यक्तित्व क्या कह रहा है, कितनी स्थिरता लिए हुआ है, कॉन्फिडेंस के अप्रोच क्या है, इसी के साथ में आगे बढ़ता हुआ क्रम क्या है। गौर कीजिएगा कि जो शनिदेव की स्थितियां हैं, 17 जनवरी 2023 से स्वराशि स्थान से निकलकर स्वराशि के मूल त्रिकोण आधार के साथ में ही चलने वाली होगी और वहीं से शनिदेव अपने नीचस्थ राशि स्थान को देखेंगे, सूर्य राशि स्थान को देखेंगे, उत्तरोत्तर बलि केंद्र और साथ ही साथ में शत्रु राशि स्थान को देखने वाले होंगे। आप ये देखिएगा कि जो एक कॉन्फिडेंस की अप्रोच धीरे धीरे डेवलप होती है परंतु होती भीतर बहुत अच्छे से है, वो यहाँ पर जागृति की संभावना है। निर्णय अनिर्णय से अब आप हटने वाले होंगे। लोगों को किस तरह से साथ में जोड़ना है, कौन धोखा दे सकते हैं तथाकथित तौर पर, और किन के साथ में अनायास ही जोड़ा जा सकता है, ये सारे ही जो प्रतिबिंब है प्रथम भावस्थ क्रम के साथ में नजर आते हैं। और वहीं ये स्पष्टता भी रखने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा कि कहीं ना कहीं इस एक स्वरूप के साथ में चलते हुए यहाँ आपके लिए जो भी कामकाज इंडस्ट्रियल पोजीशन के साथ में होते हैं, जॉब में भले ही कॉम्प्रोमाइज़ करना है, पुनः बिजनेस से हटकर खुद को एक्टिव करना है, घर परिवार को उसकी आवश्यकता है, ये जो माइंडसेट होता है कि लोग क्या कहेंगे, व्यापार की ओर बढ़ चढ़कर आया था पुनः नौकरी की ओर जा रहा है, क्यों, प्रश्न चिन्ह दुनिया लगाएगी, परंतु उस प्रश्न चिन्ह को स्वयं से भीतर के आधार से हटाकर ये बताना होगा कि अभी की आवश्यकता क्या है, what is the base of ground reality. जब भी व्यक्ति इस एक सिस्टमेटिक अप्रोच के साथ होता है वो जीवन को अलग धुरी के साथ में देख पाता है। ये ताकत आपके साथ अवस्थित भी और व्यवस्थित भी करते हुए कि वर्तमान समय हमसे क्या चाहता है। जो व्यक्ति ये समझ लेता है कि इस वर्तमान के साथ में बीत रहा क्षण ही जीवन है, वो अपनी जीवटता के प्रमाण को लगातार साथ में लेकर चल रहा होता है। ये ही प्रथम भाव का आधार। और वहीं बात करते हैं द्वितीय भाव की। प्रमुख तौर के ऊपर आप ये देखिएगा कि जो कम्युनिकेशन के प्रोस्पेक्ट हैं वो अब एक मेजर लेवल के डेवलपमेंट के साथ में है। आप यहाँ मार्केटिंग संबंधी कामकाज में है, किसी भी ऐसे क्षेत्र के साथ में है जहां पर आपकी वक्ता श्रेणी एक अद्भुत प्रभाव को उत्पन्न करने वाली होती है, वो ताकत यहाँ साथ। वहीं जो फाइनेंशियल अप्रोच है वो भले ही धीमेपन के साथ में बढ़े परंतु निरंतरता को साथ में लेकर चलेगी। जहां लोग रिएक्टिव कर रहे थे, संबंधों को बिगाड़ने का प्रयास कर रहे थे, आप उन्हें असफल कर देते हैं, वो भी जीवन की प्रमुख सफलता है। ये क्रम भी यहां साथ में चलता हुआ, और इसी स्तर पर आप ये भी देखिएगा कि पारिवारिक जनों के साथ में जो संवाद कौशल की स्थितियां हैं वो भी अपनी निरंतरता की हदों को यहां पर बनाकर चल रही है, जिसके साथ में कोई दुविधा मनस आधार नहीं है।
पराक्रम भाव की चर्चा करते हैं तो आप ये देखिएगा कि गुरु और राहु का जो चांडाल दोष का एक क्रम है वो यहां अब 22 अप्रैल 2023 के बाद बना रहेगा। परंतु गौर कीजिएगा कि राहु पराक्रम भाव में अद्भुत फल देने वाली प्रवृत्तियों के साथ में होते हैं। इसका स्पष्ट अर्थ यही कि जब भी प्रथम उपचय से अंतिम उपचय की यात्रा राहु एवं गुरु तय करते हैं, प्रथम उपचय यानी कि ये जो थर्ड हाउस आप देख रहे हैं, इनकी दृष्टि सीधी एकादश पर, और जब बृहस्पति भी यहां प्रवेश कर जाएंगे इनकी भी नौवीं दृष्टि यहां अंतिम उपचय पर, एकादश पर, अपने मूल त्रिकोण पर। जो यहां आप किसी भी तरीके का गेन चाह रहे थे जॉब में, कोई प्रोफाइल चेंज चाह रहे थे जहां से नया सीखने को मिले, कोई भी तरीके का एडवांसमेंट आए तो वो जीवन को बदलाव के रूप में लेकर चलने वाला हो, वो व्यवस्थित क्रम यहां रहेगा। इस बात को बहुत स्पष्ट तौर पर रखिएगा कि चुनौतियां डराएंगी, परंतु उन चुनौतियों के भीतर ही संघर्ष के संवाहक आधार जीवन को परिवर्तित करने के लिए तत्पर होंगे एवं लालायित होंगे। इस एक क्रम के साथ में स्वयं को जोड़कर आप लगातार चलते चले जाइएगा। जो भी कार्य लंबे समय से अटकाव की ओर थे, भटकाव की ओर थे, वहां पर भी पुनः एक तीव्रता अब निकल कर आने वाली होगी। हालांकि शनिदेव की तीसरी दृष्टि अपनी नीचस्थ राशि स्थान पर है। संबंधों में सावधान रहिएगा, कलीग्स के साथ में, भले ही मित्रों एवं भाइयों के साथ में जो एक तरह से स्मूथनेस चल रही थी, उनका जो सहयोग था, भले ही हम उसे तथाकथित तौर पर ही मानकर खुश हो रहे थे, अब वहां ऐसे संवाद में आप ध्यान रखें कि कोई बात ऐसे निकल कर नहीं आ पाए जो संबंधों को पूरे तरीके से बिगाड़ने वाली हो जाए। ये स्पष्टता भी रखने की आवश्यकता। यात्राओं से संबंधित कामकाज निरंतरता आपको दे रहे हैं और वही सफलता का एक प्रमुख प्रतिबिंब भी। चतुर्थ की चर्चा करते हैं तो जो भूमि संबंधित कामकाज है वहां पर आप खुद को एक तेजी के साथ में देख पाते हैं। इसी के साथ में आप ये गौर कीजिएगा कि जो इस क्रम में यहां पर दूसरी स्पष्टता निकल कर आती है वो ये है कि जो भी यहाँ नेटिव प्लेस के साथ में जुड़े हुए कामकाज हैं वहां पर भी एक पॉजिटिव अप्रोच रहने वाली होगी। इसी के साथ ये भी एक तरह से स्पष्टता आप रखें कि जो मेडिकल फील्ड के साथ में आपका जुड़ाव है, खुद के लिए कोई भी एस्टेब्लिशमेंट आप चाहते हैं, वहां पर भी आपके लिए एक पॉजिटिव इम्पैक्ट कंटिन्यूअस नोट के ऊपर बनता हुआ एवं चलता हुआ प्रतीत होता है। इसी क्रम में आप ये भी देखिएगा कि जो फोर्थ हाउस के मंगल है, कई बार व्यक्ति को ऐसी रफ्तार देते हैं कामकाज के साथ में जुड़कर, क्योंकि हृदय भाव के साथ में जब भी मंगल होंगे, जहां लोगों का विद्रोह मौजूद है वहीं पर ताकत निकल कर आती है और व्यक्ति खुद को एक अलग पूर्वन अप्रोच के साथ लेकर चलता है। ये गुणधर्म यहाँ लगातार आपके साथ में मौजूद। पुरानी भूमि संबंधित कामकाज में संभलें, इंटीरियर डिजाइन संबंधी कामकाज में शुक्र की स्थितियों की वजह से शुरुआती तीन महीने एक फ्लॉलेस अप्रोच को क्रिएट कर रहे हैं, इसके साथ आप जरूर रहें।
चर्चा और यात्रा पंचम की, बुध शुरुआती तौर के ऊपर पंचम भाव को देखने वाले होंगे। स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हुए अप्रोच के साथ में एक अटमोस्ट पॉजिटिव मेजर आपके साथ में बना हुआ है, ये आप गौर कीजिएगा। संतान पक्ष के साथ में दुराव निकल कर आ सकते हैं 22 अप्रैल 2023 तक, इस बात का ख्याल रखें। उनको लेकर कोई भी निर्णय लेना है, इनडायरेक्ट अप्रोच में उनको कैसे समझा सकते हैं, बारंबार वो स्पष्टता इनके साथ में आप बनाकर जरूर रखने वाले रहें। फिफ्थ हाउस के साथ एक और बात है कि जो महिलाएं संतान सुख की ओर अग्रसर हैं, 15 जनवरी 2023 तक यात्राओं आदि में आप काफ़ी हद तक संभलने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। ये भी एक क्रमबद्ध स्थिति साथ में मौजूद रहने वाली होगी। वहीं सिक्स्थ हाउस की यदि हम बात करते हैं तो आप ये देखिएगा कि देवगुरु बृहस्पति की जो दृष्टि है वो लंबे समय तक सिक्स्थ हाउस के साथ में रहेगी। इसी वजह से यह स्पष्टता कि जो फाइनेंशियल बर्डन्स बने हुए थे, बारंबार ये बात शुरुआती महीनों में साथ में रहेगी कि उनको कम करना है और उनको कम करने के रास्ते भी मिलने वाले होंगे, वो भी आकस्मिक तौर पर, क्योंकि चतुर्थ भाव में मंगल है और पुनः कर्म भाव के साथ में दृष्टि निक्षेपण रखे हुए। जो स्टमक को रिलेट करते हुए प्रॉब्लम्स होती है, क्योंकि बृहस्पति की दृष्टि है, शनिदेव भी शुरुआती तौर पर जो सिक्स्थ हाउस को देखने वाले होंगे 17 दिनों के लिए, गैस्ट्रिक ट्रबल हो गया, लिवर को रिलेट करते हुए कोई भी प्रॉब्लम हो गई, उससे काफ़ी हद तक आप सावधान रहें। जैसे कि लिवर की फैटीनेस आदि के जो लोग निकल कर आते हैं, वहाँ से भी स्वयं को जितना आप संभाल कर चलेंगे उतनी बेहतरी आप देते चले जाएंगे इस यात्रा क्रम में। स्वास्थ्य को शत्रु पक्ष यहाँ हावी नहीं है, ये प्रमुख विजय का क्रम है। इसी वजह से चुनौतियां हैं, परंतु उनसे पार पाने की ताकत भी लगातार बनी हुई। सप्तम की चर्चा करें तो प्रथमतया आप ये देखिएगा कि जो सप्तमेश का आधार शुरुआती तौर पर लाभ भावस्थ क्रम के साथ में रहने वाला होगा, ये स्पष्टता यहाँ सामने निकल कर आती है कि कहीं न कहीं व्यापारिक जीवन के अंदर जिस तीव्रता को आप स्वयं के लिए चाह रहे थे वो बनी हुई। गृहस्थ पक्ष के साथ में जो एक तरह से बारंबार दुराव निकल कर आ रहे थे और एक स्पष्टता नहीं थी रिलेशन में, सैटर्न जैसे ही यहाँ एक्वेरियस की पोजीशन के साथ आते हैं और सातवीं दृष्टि से एक तरह से सूर्य राशि स्थान को देखने वाले हो जाते हैं, एक अलग तरीके की जो स्थिरता है वो आने लगती है। हम क्या चाहते हैं, अगला क्या चाहता है, जब दोनों ही स्थितियां जहां जाकर मैच करती है वहीं पर जो कंजुगल लाइफ है वो एक सपोर्टिव बेस की ओर जाने लगती है। ये एक स्पष्टता यहाँ प्रतिबिंबित होती चली जाती है। जो भी महानुभाव यहाँ गृहस्थ सुख की ओर लंबे समय से अग्रसर नहीं हो पा रहे थे, उनके लिए भी अब एक प्रिसाइज सपोर्टिव फ्रेम साथ साथ चलता हुआ प्रतीत हो रहा है। ये भी विजय का एक अद्भुत क्रम है, क्योंकि देव गुरु बृहस्पति जब मंगल राशि स्थान में रहेंगे और यहाँ सूर्य राशि स्थान को पुनः देखने वाले होंगे, गृहस्थ सुख के आधार बनते हैं।
अष्टम की चर्चा करें तो यहाँ जो हिडन प्रॉब्लम्स है वो भी बेनिफिट लेकर आ रही है। जहाँ आपको लगा कितना खर्च हो गया, वहीं से आगे का क्रम व्यवस्थित होता चला गया। अनायास ही किसी कामकाज में हाथ डाला था और अनायास ही आकस्मिक तौर पर न जाने कितनी संभावनाएं उद्भूत होती चली गई। ये स्पष्टता भी यहाँ साथ में बनी हुई है। इसी के साथ में जो विदेश संबंधी कार्य हैं, जो लंबे समय से ठहराव उत्पन्न था और जो कोई हलचल हो ही नहीं पा रही थी, प्रयास कर कर के थक चुके, प्रयास करके बिखर चुके, विश्वास निराधार साबित हुआ, वहीं जीवन के भीतर ऐसे परिवर्तन पुनः आधार लेकर आते हैं और ये कहते हैं संप्रेषित होकर के चलना है आगे, रुकेंगे कहां। असफलता सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा आधार हो सकती है, कहीं ना कहीं एक पड़ाव हो सकती है, परंतु निरंतर तौर के ऊपर चलते हुए जो हम हासिल करेंगे वो एक अलग क्रम है। ये भी एक बात आपके साथ मौजूद। नवम की चर्चा करते हैं तो आप ये देखिएगा कि विरक्ति और आसक्ति के खेल, the process of attachment and detachment, ये कंटिन्यूअस नोट पे बने हुए। बारंबार भौतिकता के प्रति जो अनासक्ति निकल कर आती है और ये कहें कि आध्यात्मिकता के प्रति जो जुड़ाव निकल कर आता है, केतु उसमें व्यक्ति को महारत देते हैं। कुछ भी हासिल किया उसके बाद में बहुत समदृष्टियां हैं, बहुत अधिक उसकी खुशी नहीं, जो जीवन चल रहा है उसके साथ में एक अलग अनुभूति को हम लेकर चल रहे हैं। ये क्रम यहाँ आपके साथ में नजर आने वाला हो जाता है। स्पष्टता रखें। दूसरी ओर आप ये भी ध्यान रखें कि जो भी यहाँ पर अनुभव संबंधी कामकाज होते हैं उसमें थोड़े से ठहराव मिल सकते हैं। उस स्तर की रफ्तार नहीं है जैसा कई बार व्यक्तिगत जीवन स्वयं के लिए चाहता है। और वहीं पर हायर एजुकेशन संबंधी बेस के साथ में जो पोजीशन है वो ठीक ठाक स्तर पर बनी हुई। दशम भाव की यदि हम चर्चा करते हैं तो आप ये देखिएगा कि मंगल आजीविका के माध्यम में एक स्थिरता दे रहे हैं। वर्ष 2021 और 22 में कोई भी कामकाज की शुरुआत की थी, अभी तक उसके लिए रफ्तार निकलकर नहीं आ पाई। अब जो मंगल शुरुआती दो महीने बारह दिनों के लिए जो पेस क्रिएट करेंगे वो भी देखने लायक रहेगा, रफ्तार को एक अलग सिरे देता हुआ प्रतीत होगा। और वहीं आप ये भी देखें कि चेंज की ओर आप जाना चाहते हैं, शनिदेव का दृष्टि संबंध कुंभ में आने के बाद, मंगल का दृष्टि संबंध, देवगुरु बृहस्पति का दृष्टि संबंध उत्तरोत्तर बलि केंद्र को ताकत दे रहा है। जब आप साढ़े साती के प्रथम प्रवास क्रम से मध्यम प्रवास क्रम की ओर प्रवेश कर रहे हैं, ये स्थितियां स्पष्ट होती है कि आजीविका का जो आधार है वो अपनी ताकत को लेकर चलता है और वहीं से व्यक्ति विकसित होता चला जाता है। द प्रोसेस ऑफ डिसिप्लिन, जब एक स्थिति व्यक्ति के जीवन के भीतर आती है कि वो डिसिप्लिन्ड हो गया है तो यकीन मानिए सफलता दूर हो सकती है, परंतु व्यक्ति ने उस और अपनी यात्रा को बढ़ाने की शुरुआत कर दी है। ये व्यवस्थित क्रम आपके साथ मौजूद। वहीं लाभ भाव की यदि हम चर्चा करते हैं तो जो सर्वांगीण लाभ की स्थिति होती है वो पुण्य फलों के उदय को निरंतर तौर पर विकसित करती चले जाती है। इसमें कहीं पर भी कोई भी तरीके की हानि नहीं। ये याद रखने की जरूरत कि लाभेश धन भाव में है तो इसी वजह से धनागमन स्पष्ट तौर पर चल रहा है। संतान पक्ष के साथ में जो कहीं ना कहीं दुराव है वो रह सकते हैं। वहीं षष्ठात षष्ठ की स्थितियां होती है एकादश भाव की, इसी वजह से ये पुनः स्पष्ट रखिएगा कि वजन संबंधी स्थितियों में बहुत अधिक नियंत्रण रहने वाला जरूर रहे, ये भी बात गौर करने लायक। वहीं द्वादश की चर्चा करते हैं तो इस वर्ष की शुरुआत ही लक्षाधिपति योग के साथ में हो रही है। इसी के साथ शनिदेव की स्थितियां यहां मकर राशि स्थान से विदा ले जाएंगे, हम कुंभ की ओर शनिदेव बढ़ने वाले होंगे। ये यात्रा क्रम एक ही बात को बारंबार दोहराने वाला होता है कि आपके लिए जो अब आगे की संस्थितियां हैं वो एक ही बात को दर्शाने वाली होती है। रिदमिक प्रोसेस जीवन के भीतर बहुत गहराई से बना हुआ, साथ ही साथ में ये भी स्पष्टता निकल कर आती हुई कि जो यहां शुक्र की स्थितियां हैं आकस्मिक धन लाभ जनवरी के महीने में देने वाली हो सकती है। कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में अब जनवरी के बाद में हल्की फुल्की रिलीफ मिलती हुई प्रतीत होगी। तो वहीं विदेश संबंधी कार्यों में भी तीव्रता के संवाहक आधार रहेंगे जब द्वादशेश प्रथम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। तो ये था कुंभ राशि के जातकों के लिए वर्ष 2023 का वार्षिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।